महत्मा गांधी ने कहा था कि जो कानून तुम्हारे अधिकारों की रक्षान ने कर सके उनकी अवहेलना करना ही तुम्हारा परम करतव्य है तीन खेती विरोधी काले कानूनों ने मोधी सरकार के मुखोटे को उतार दिया है और देश के 62 करोड किसानों और खेत मज़दूरों की अवहेलना विडंबना सरकार का एहंकार तो देखिए देश के ग्रह मंत्री शिरी अमिच शाह 1200 किलोमीटर दूर हैद्राबाद में चुनावी रैली करने तो जा सकते हैं पर वो दिल्ली के बॉडर पर 15 किलोमीटर दूर जाकर देश के लाखों किसानों से बात नहीं कर सकते हर्याना के मुख्यमंत्री शिरी मनोहरलाल खटर लाखों किसानों को जो दिल्ली के चारों तरफ अपनी रोजी रोटी मांगने के लिए करहा रहे हैं उन्हें आतंकी बताते हैं भारतिय जनता पार्टी के सांसद और उनके मुख्य प्रवक्ता अमित मालविया लाखों किसानों को जो अपना अधिकार मांगने आए हैं उनको आतंकी और खालिस्तानी बताते हैं मोदी सरकार और हर्याना की खटर सरकार मिलकर शांती प्रिये और गांधी वादी तरीके से अधिकार मांगने वाले किसानों पर बारह हज़ार मुकद में दर्ज कर लेती हैं देश के क्रिशी मंत्री और देश के ग्रह मंत्री ये तारीख रख देते हैं कि चिल चिलाती सर्दी के ठिटूरती सर्दी के अंदर सडकों पर बैठे लाखों किसानों से तीन दिसंबर तक बातचीत भी नहीं होगी देश के ग्रह मंत्री देश के क्रिशी मंत्री के पास पाँच पाँच दिन तक एंकारी सरकार के दरवाजे पर दसकत देकर अधिकार और रोटी मांगने वाले किसान के लिए समय नहीं है और देश के प्रदान मंत्री शिरी नरेंदर मोदी जी ने तो हद ही कर दी ग्रह मंत्री और क्रिशी मंत्री किसानों से वार्ता लाप का स्वांग करते हैं और आज मन की बात में देश के प्रधान मंत्री नरिंदर मोदी जी खेती विरोधी तीनों काले कानूनों को सही ठहराते हैं जब देश का मुखिया जब देश के प्रधान मंत्री मोदी ही इन तीन काले कानूनों के समर्थन में आख खड़े होंगे तो बातचीत किस से होगी कैसे होगी और उस बातचीत का फाइदा क्या होगा दोस्तो साथियो असल में मोदी सरकार का मूल मंत्र है किसानों का शोषन पूझी पतियों का पोशन किसानों का दमन पूझी पतियों को नमन आज प्रधान मंत्री मोदी जी ने मन की बात में अन्नपूर्णा माता की चर्चा की मोदी जी किया अन्नपूर्णा की देवी आज करहां नहीं रही होगी जब अपने लाखों करोड़ों देश के 62 करोड़ उसके बच्चों किसानों और मजदूरों को सड़कों पर हाहकार करते हुए देख रही होगी सच्चाई ये है साथियों के मोदी सरकार मुठी भर पूझी पतियों के पैर पूझने वाली मोदी सरकार 20 से 25 लाख करोड़ के क्रिशी उपज के व्यपार और कारोबार को चार या पांच पूझी पतियों की गोदी में सोप देना चाहती है चोटे चोटे दुकानदारों, आड़तियों, मजदूरों, बटाईदारों, कामगारों और किसानों के पेट पर लात मारना चाहती है मोदी जी देश के किसानों दुआरा उठाई जा रही सीधे सीधे छे सरल बातों का जबाब देश आप से मांगता है और आज भारती राष्ट्रिय कॉंग्रेस की और से वो हम आपके समक्ष रखते हैं जब आप दीजिए नमबर एक समर्थन मुल्य की समाप्ती के शडियंत्र का मोदी सरकार ने अनाज मंडियों को खतम करने का कानून बनाया है अगर अनाज मंडियां खतम हो जाएंगी तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस यानि समर्थन मुल्य पर किसान का अनाज खरीदेगा कौन क्या मोधी सरकार और फूड कॉर्परेशन ओफ इंडिया पंद्रा करोड किसानों के खेट से फसल खरीदने जाएंगे यह अपने आप में यह संभव है जब समर्थन मुले कोई देगा ही नहीं जो अनाजमंडी में मिलता है तो फिर MSP यानी समर्थन मुले मिलेगा कैसे देगा कौन और मिलेगा कहां किसान इस बात का जबाब मांगता है दूसरा सवाल जमा खोरों को खुली छूट क्यों दे दी इस काले कानूनों में मोधी सरकार ने काला बजारियों और जमा खोरों को एसीमित मात्रा में खाने पीने की वस्तूओं का भंडारन करने की ताकत दे दी है यानि अब असेंशल कमडिटीज एक्ट लागू नहीं होगा जो जितना चाहे दालें सबजियां, प्याज, गेहूं, धान, बाजरा, सरसों जो उनका भंडारन कर सकता है जब किसान की फसल बाजार में आएगी तो ओने पोने दामों पर खरीदी जाएगी और बड़े बड़े धन्ना सेट, काला बाजारी और जमाखोर उसका भंडारन कर आम जन्मानश को अपने मन मरजी के दामों पर उसे बेचेंगे सरकार कोई दखल अंदाजी नहीं करेगी ऐसा क्यों तीसरा प्रधान मंतरी मोदी जी आप एक देश और एक बजार का सफेज जूट क्यों बोल रहे हैं आप कह रहे हैं किसान एक राज्जे से दूसरे राज्जे में फसल जाकर बेच सकता है पर 86 प्रतीशत देश के किसान के पास तो पांच एकड से कम जमीन है उसमें भी 80 प्रतीशत किसान ऐसे हैं जिनके पास दो एकड जमीन है वो अपने जिले से बहार फसल बेचने में सक्षम नहीं वो अपनी फसल मंडी तक ले जाकर बेचने में सक्षम नहीं वो दूसरे राज्जों में कैसे बेचेगा जब आप सीधा है धन्ना सेथ काला बजार काला बजारी और जमा खोर उसकी फसल ओने पोने दामों पर करी देंगे और फिर पूरे देश में जहां मरजी हो वहां बेचेंगे चौथा मोधी जी आपने खेती को पूंजी पतियों के हवाले क्यों कर दिया मोधी सरकार ने कॉर्परेट कॉंट्रेक्ट फार्मिंग का कानून बना कर एक नई किसम की जमा जमीदारी प्रथा की शुरुवात की है यानि 86 प्रतिशत जो छोटे किसान हैं वो खुद के खेत में ही मजदूर बन जाएंगे और कंपनियां उनकी मालिक बन जाएंगी और ना वो उनसे लड़ पाएंगे और ना वो उनसे मुकदमा जीत पाएंगे बीस से पच्चिस लाख करोड का खेती का कारोबार खेती की उपज का कारोबार मुठी भर लोगों के हाथ में चला जाएगा ऐसा क्यों? पांचमा गरीब की राशन प्रनाली पर प्रहार क्यों किया? और मंडियों के आड़ती मजदूर और करमचारियों को बेरोजगार क्यों किया? जब समर्थन मुले पर अनाज खरीदा ही नहीं जाएगा तो भोजन के अधिकार कानून में 86 करोड देशवासियों को राशन की दुकान पर राशन मिलेगा कैसे? और देगा कौन? और यहीं नहीं लाखों करोडों लोग मंडियों में ट्रांसपोर्टर, आड़ती, दुकानदार, करमचारी, मजदूर इन सब का काम करते हैं उनके रोटी और रोजगार का क्या होगा? और छटा और आखरी, खेट मजदूर और बटाईदार का भविश्य अंदकार में क्यों कर दिया? इन तीनों काले कानूनों में कहीं भी खेट मजदूर और बटाईदार शब्द की चर्चा भी नहीं, वो कहां जाएंगे? और आज मोदी जी ने इन तीन काले कानूनों की चर्चा करते हुए, इन्हें सही ठहराते हुए, मन की बात में मक्का की फसल की चर्चा कर डाली। आईए जानते हैं मक्का के किसान की हकीकत क्या है, देश में मक्का पैदा करने वाला किसान बदहाली के आंसू बाह रहा है, मक्का का समर्थन मुले है 1850 रुपिया क्विंटल, पर आप बिहार के सिमांचल से मद्धे परदेश तक चले जाएए, किसान को मिला 800 रुपिया क् बिटल की बजाए, मद्धे परदेश से बिहार तक उत्तर परदेश में, हर्याना और पंजाब में किसान गुहार लगाते रहे, पर सरकार के कान पर जूं तक नहीं रहेंगी, एक शडियंतर के तहट मोदी सरकार मक्का के दान गिराती रही, और हद तो ये देख लिए, दे विदेशों से मक्का की फसल की इंपोर्ट ड्यूटी और चौंकिये मत, मोदी जी ने विदेशों से मक्का के इंपोर्ट की जो ड्यूटी है, उसे पचास परतीशत से घटाकर पंदरा परतीशत कर दिया, और पांच लाख मिट्रिक टन सस्ता मक्का विदेश से मंगा लिया जब देश के किसान का मक्का बाजार में आ रहा था इस प्रकार से पूंजी पतियों के साथ मिलकर शडियंतर किया जा रहा है हमारी सीधा कहना है मोदी जी किसानों के साथ छल कपट और शडियंतर करना बंद कीजिए और पूर्वा ग्रह छोड इन तीन खेती विरोधी काले कानूनों को खतम करने के लिए सीधे मन से बात कीजिए हमारी मांग है नमबर एक प्रधान मंत्री श्री नरिंद्र मोदी तीनों खेती विरोधी काले कानूनों को फौरी तौर से सस्पेंड करने की घोशना करें नमबर दो किसानों के खिलाफ दर्ज 12,000 FIR बगैर शर्त के फौरी तौर से वापिस लेने की घोशना करें नमबर तीन प्रधान मंत्री शिरी नरेंदर मोदी स्यम जो उन्होंने आज मन की बात में इन तीन काले कानूनों को सही बताते हुए कहा उसके लिए और हर्याना के मुख्य मंत्री मनोहर लाल खटर किसानों को आतंकी बताने के लिए सारवजनिक तोर से अपना बयान वापिस लेते हुए माफी मांगे नमबर चार प्रधान मंत्री शिरी नरेंदर मोदी स्यम लाखों किसान जो दिल्ली के चारों तरफ बैठे हैं उनके प्रते निधी मंडल से बात करें श्रिमती सोनिया गांधी और श्री राहुल गांधी जी के नेत्रितम में हम आश्वस्त है कि मोदी सरकार के एहिंकार को हरा कर हम किसानों की आजीविका को सुनिश्चित करेंगे